गुजश्चता वीडियो के अंदर मैंने आप से दो पॉइंट जा दो चोटियों कोपरा और खला बट के बारे में गुफ्तकू की थी तो हम कोपरा चोटी से होते हुए खला बट जो चोटी है उसके तरफ अब रवाद हमाँ हैं और मेरे साथ चिश्ची सहाब आस्म सहाब है और शबीर साथ है तो शबीर साब आप अपनी पहलवानी के भी जोर दिखाने के मूड में हैं जाना देखें मनदल कितना खॊसरत लेंट स्कैब बहुत ही खुसरत, बहुत ही मसूरत को तो ये तारीखी लिहास से भी बहुत ऐह मुकाम है, खलाबट का, ये चारों तरफ से आप देला देखें इसके मनाजर को, और सामने उपर चोटी जिस तरह हम जा रहे हैं, खलाबट की, ये चोटी थोड़ा सा नीचे डलवान के तरफ तो जिला मुदफर बात की अदूद शुरू हो जाती है, और जहां हम कड़े हैं, ये जिला बात की तरफ है, ये दोनों अजलाग के दरम्यान, ये जो आइटिशन है, ये डिवियन है, इसकी अहमियत इस वज़ा से भी है, कि ये 1947 में, जो कश्मीर की आजादी की जंग लड गई थी, तो उसमें इस मुकाम पर बहुत बड़ा मार्का हुआ था, और डोगरा जो फॉज थी, उसको शकस्ते फॉज का समना करना पड़ा, और इसके हवाले से यहां शोदा की याददारे भी हैं, इसकी मुकामात पर, और इस मार्के के वाले से इस चोटी को जमो कश्मी की तारीक के अंदर बहुत अभियत है, तो यह जो सर बलंद चोटिया है, सरस्प्तोशादाब और एक अजाज जमो कश्मीर के हवाले से हमारे हमारा इस्ता है, इस वक्त है, तो यह ऐसे ही इनके नाम नहीं है, ऐसे ही यह सर बलंदी नहीं है, यह इन्होंने बड़े खून रेज बाकिया भी देखे हैं, और तब जाकर इनके नाम नमाया होगा है, तो इचाला आगे चाप जाओगा तो फिर दागर इस वक्त करने की पोश्य शाहिए, और जमोश्य नहीं है